क्या ब्लोग ने सोचा है कि डोडी मौन और नोविता पोकेमान वर्ड में जाते अडरेश केचम से मिलते हैं काफी ज्यादा मज़धार लगता है पोकेमान और डोडी मुन दोनों एक कभी फेमस फ्रेंचाइजी है जिसने हमारा चायल डूल कमाल का बना दिया था और हमें काफी ज़्यादा इंटर्टेंट किया था बट क्या हो आप लोगोंने कभी सोचा है कि अगर ये दोनों आपस में मिल जाए जिस्ट इमेजिन करो कि डोरी मोर नोबिता एस और पीकाचू से मिलते हैं सोचने में ही काफी ज़्यादा मज़ेदार लगता है तुम लोगोंनों भी ये कभी ना कभी तो सोचा होगा कि कासे कैसा एपिसोड होता जिसमें ये दोनों आपस में मिलते हैं अफिसियल ये होना तो बहुत ज़्यादा मुस्किल है पर मैं किसलियो हूँ आज मिलाया हूँ एक ऐसा एपिसोड जिसमें डोरी मोन और पोक्मोन एकी वर्ल्ड में रहते हैं और साथी साथ नोविता और डोरी मोनेस और पीकाचू से मिलते हैं और नोविता के घर के ऊपर एक अजीब बुलू और वाइलेट कलर की ओरास बनी हुए होती है जो एक अलगी लुक दे रही होती है फिर हमें दिखाया जाता है कि डेली की तरह नोविता अपने स्कूल से घर की तरफ वापस जा रहा होता है फिर नोविता और डेली की तरह टीवी के पास बैठते है जहाँ पर टीवी पर दिखाया जा रहा होता है कि पोकिमोन का काटून चल रहा है इसके कुछी देर बाद नोविता डोरीमोन से पूरता है डोरीमोन क्या हमारे इस वर्ल्ड में पोकेमोन सच में एक्जिस्ट करते है तो डोरीमोन डिप्लाइ देता है हाँ नोविता बिलकुल पोकेमोन भी एक डायमेंशन में एक्जिस्ट करते होंगे जिसका कोई भी अंत नहीं है तो हो सकता है कि इस दुनिया में किसी कोने में लगता है और डोरीमोन से कहता है कि मुझे उनसे मिलना है फिर डोरीमोन नोबिता से परिशान होकर एक गेजट निकालता है जिसका नाम होता अधर डायमेंशन ट्रेवलर जिसकी मदल से डोरीमोन और नोविता दोनों पोकेमोन के डायमेंशन में चले जाते हैं पोकेमोन की दुनिया में पहुँच जाते हैं फिर अगले सीन में दिखा जाता है कि नोविता और डोरीमोन दोनों पोकेमोन को देख रहे होते हैं उसके बाद वो आंटी बोलती है तो तुम दोलों जरूर ही यहाँ पर पोक्मोन वर्ल चेंपियंशिप का फाइनल बेटल देखने आये होगे तो नोबिता बोलता है बेटल तब आंटी बोलती है आज एस और लियोन का फाइनल बेटल है मास्टर एट का और यह जो बेटल होने वाले हो काफी ज़्यादा कमाल और बहुत ज़्यादा ही पावरफुल ट्रेनर की बीच में है और फिर यह डोरी मॉन और नोबिता उस स्टेडियम की और जाने लगते हैं जहाँ पर एस और लियोन का फाइनल बेटल होने वाला होता है बेटल को डोरी मॉन और नोबिता भी देख रहे होते हैं जहाँ पर एस जो होता है वो फाइनली लियोन को हरा देता है और बन जाता है परकमूर वर्ल्ड का चेंपियन उसके बाद नोबिता बोलता है कि मुझे अब एस केचम से मिलना है उससे बात करनी है उसके बाद डोरी मॉन और नोबिता दोनों ये एस के पास चले जाते हैं जहाँ पर वो एस से मिलते हैं जिसके बाद नोबिता अपने बारे में बताता है इसको और ये भी बताता है कि वो कितना बड़ा फेन है इसका नोबिता कहता है एस क्या मैं आपके साथ एक फोटो गीचा सकता हूँ उसके बाद नोबिता डोरी मोन और इस एक साथ मिलकर एक फोटो क्लिक करते हैं उसके कुछ ही समय के बाद डोरी मोन और नोबिता हो जाते हैं क्योंकि उनके जो गेजट की जो time limit थी वो खतम हो जाती है ओवर हो जाती है फाइनली हमें फिर से वह वाला scene दिखाया जाता है जहां पर नोविता सोर आ ओता है और उसके घर के बाहर रात का scene होता है जहांपे बुलू और वाइलेट के लड़की लाइट जो होती हो दिखाई जाती है तो हाँ इस एपिसोड को कभी भी टीवी पर या फिर कहीं पर भी नहीं दिखाया गया यह एपिसोड ओफिसियल नहीं बलकि फेन मेड है जिसे पूकी इभी ने बनाया था एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट में बताना और अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो क्यों कि आपको फ्यूचर में भी ऐसे मच्जिदार वीडियो मिलने वाली है और इस चैनल पर डोरी मोन की ऐसे कंटेंट देखना चाहते हो तो जाके कमेंट में जरूर लिखना कि डोरी मोन पर और भी वीडियो लाओ तब तक के लिए दूसरी वीडियो जाके चेक आउट करो रादे रादे